गुड इवनिंग मध्य प्रदेश, मेरा नाम कार्तिक और आप देख रहे हैं Khabar TV न्यूज। चलिए हम बात करते हैं आज की अभी तक की मध्य प्रदेश की 10 बड़ी खबरों की, जिसमें पहली बड़ी खबर है ग्वालियर से, जहां पर ग्वालियर के उपनगर मुरार सेवारी कॉलोनी में रिकवरी करने पहुंचे बिजली विभाग के जेई से कुछ लोगों ने विवाद किया और थप्पड़ मार दिया। इतना ही नहीं, डंडा लेकर मारने के लिए दौड़े। किसी तरह से जेई और अन्य कर्मचारी अपनी जान बचाकर भागे। अगली बड़ी खबर है भोपाल से, जहां पर भोपाल शहर के 5 थाने अपनी जमीन के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। किसी पर कब्जे हो गए हैं तो किसी की जमीन प्रोजेक्ट की जद में आ गई है। एसपी नगर थाना परिसर में प्रस्तावित एंट्री गेट बिल्डिंग के लिए 2 एकड़ जमीन आवंटन का प्रस्ताव वर्ष 2017 के राजस्व विभाग में पेंडिंग है। अगली बड़ी खबर है इंदौर से, जहां पर सरकार की मीडिया पॉलिसी कहती है कि आप तय स्थानों पर शुल्क अदा कर होर्डिंग बैनर पोस्टर लगा सकते हैं, लेकिन इन दिनों शहर का नज़ारा कुछ और ही है। सारे नियम कायदों को ताप पर रखकर जगह जगह नेताजी के होर्डिंग और बैनर पोस्टर लगा दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर है आष्टा से, जहां पर रविवार जिले में 2 महिलाओं पर मुरम उड़ेलने के बाद सोमवार को आष्टा में जिला महिला कांग्रेस अध्यक्ष के नेतृत्व में महिलाओं ने तहसील कार्यालय पहुंचकर विज्ञापन सौंपा, जिसमें आरोपियों पर कठोर कार्रवाई की मांग की गई। जानकारी के अनुसार रीवा के पास कठोरा में रविवार को 2 महिलाओं को जिंदा दफनाने की कोशिश की गई, जिसके चलते महिलाओं ने प्रदेश अध्यक्ष को ज्ञापन सौंपा। अगली बड़ी खबर है बुरहानपुर से, जहां पर सभी विभागीय अफसर सीएम हेल्पलाइन की शिकायतों को लेकर गंभीरता दिखाएं। यह ध्यान रखें कि शिकायतें अधिक समय तक पेंडिंग न रहें। 50 दिन से ज्यादा तक पेंडिंग शिकायत में कमी लाई जाए, जिसके लिए तत्काल जवाब बनाएं। यह बात कलेक्टर भव्या मित्तल ने सोमवार दोपहर कलेक्ट्रेट में आयोजित समय सीमा की बैठक में कही। अगली बड़ी खबर है खरगोन से, जहां पर लुटेरी दुल्हन की आपने कई किस्से सुने होंगे, लेकिन एमपी के खरगोन की यह कहानी जरा हटकर है। इस कहानी में पति अपनी पत्नी की रुपयों के लिए शादी करवाता, कुछ दिन ससुराल में रहने देता, फिर किसी बहाने से वापस ले आता। अब तक वह पत्नी की 3 नकली शादी करवा चुका है। हैरान करने वाली बात यह है कि वह भाई बनकर लड़के वालों से मिलता था। अगली बड़ी खबर है छतरपुर से, जहां पर छतरपुर जिले में सोमवार की देर शाम 7 बजे सिटी कोतवाली थाना पुलिस ने हत्याकांड का खुलासा किया है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है। अगली बड़ी खबर है गुना से, जहां पर शहर में बदमाशी करते हुए वीडियो वायरल करने वाले लोगों का सोमवार को पुलिस ने जुलूस निकाला है। बदमाशों ने हथियार लहराते और दूसरी गैंग को ललकारते हुए वीडियो वायरल किया था, जिसके चलते पुलिस ने बदमाशों का जुलूस निकाला है। अगली बड़ी खबर है खंडवा से, जहां पर खंडवा स्टेशन से चलने वाली खंडवा सनावद मेमू ट्रेन और खंडवा बीड़ शटल को मंगलवार से पुनः चलाया गया। सत्रह दिन बाद यह ट्रेन पटरी पर लौटेगी। वहीं करीब सौ से ज़्यादा ट्रेनें भी प्रभावित की गईं। ट्रेनों का रूट बदल दिया गया था। अब सभी ट्रेनें बहाल कर दी गई हैं। आज से सभी ट्रेनें अपने पूर्व निर्धारित समय से चलेंगी। अगली बड़ी खबर है जबलपुर से, जहां पर संस्काराधीन के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। जल्द ही जबलपुर से बेंगलुरु के लिए फ्लाइट शुरू होने वाली है। फ्लाइट के शुरू होने से पहले ही साठ परसेंट सीट बुक हो चुकी है। यह फ्लाइट एक सितंबर से शुरू होगी। इंडिगो कंपनी ने अपनी जबलपुर बेंगलुरु फ्लाइट का शेड्यूल भी जारी कर दिया है। फ्लाइट दोपहर साढ़े बारह बजे बेंगलुरु से उड़ान भरेगी, जो दोपहर ढाई बजे जबलपुर पहुंचेगी। दोस्तों, यह थी आज की अभी तक की मध्य प्रदेश की दस बड़ी खबरें जो हमने आप लोगों को सुनाई। अब आगे देखते हैं मध्य प्रदेश से क्या कुछ नया अपडेट आता है। वह तमाम खबरें हम आपके सामने बहुत ही जल्द लेकर आएंगे। दोस्तों, अभी के लिए नमस्कार। बहुत ही जल्द मिलते हैं मध्य प्रदेश के न्यू अपडेट के साथ।